नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Kisan Express में। किसान साथियों, पीछे हमने एक वीडियो अपलोड किया था, उसके ऊपर एक हमारे किसान साथी हैं, उनका कमेंट आया था कि सर हमारी धान के अंदर BLB नाम की बीमारी आ चुकी है, तो हम उसका नियंत्रण किस प्रकार कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में आपको बताएंगे BLB क्या होती है, इसके लक्षण क्या होते हैं, आप इसका नियंत्रण किस प्रकार कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलें, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। किसान साथियों, धान में बहुत से रोग लगते हैं, लेकिन जो BLB है वो धान का प्रमुख रोग है। BLB यानी कि बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट, जिसे हम पत्ती झुलसा रोग के नाम से भी जानते हैं। किसान साथियों, यह एक जीवाणु जनित रोग होता है जो जेनथोमोनास नाम के जीवाणु के कारण आपके खेत के अंदर फैलता है। सबसे पहले बात करते हैं ये आपके खेत के अंदर क्यों फैलता है। इसका सबसे पहला जो कारण है वो अत्यधिक यूरिया का प्रयोग है। अगर आप अपने खेत के अंदर अत्यधिक यूरिया का प्रयोग करते हैं तो यह रोग आपके खेत के अंदर आसानी से आ सकता है। किसान साथियों, उसके बाद बहुत ज़्यादा बारिश के कारण यह रोग आपके खेत के अंदर आ सकता है। तीसरे नंबर पर अगर आपके खेत के अंदर लंबे समय तक अत्यधिक जल भराव है, उसके कारण भी यह रोग आपकी फसल के अंदर, आपके खेत के अंदर आ सकता है। किसान साथियों, अब बात करते हैं इस रोग के लक्षण क्या है। आप किस प्रकार पहचानोगे कि आपकी जो फसल है, आपका जो खेत है, उसके अंदर BLB यानी कि बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट ही है। किसान साथियों, जब भी आप अपने खेत के अंदर जाते हो और अपने धान के पौधे को देखते हो, जो आपका धान का पौधा है उसकी जो पत्तियां हैं वो ऊपर कोने से पीला होना शुरू हो जाती हैं। अगर बात की जाए पीलेपन की, तो आपकी जो पत्तियां हैं वो टिप से कोने से पीली होनी शुरू होंगी और नीचे की ओर पीली होती चली जाएंगी। तो आप समझ लें कि आपकी धान के अंदर बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट आ गया है। अगर इस प्रकार की बीमारी आपके खेत के अंदर आ गई है तो वो जो पत्ता है वो आपका पूरा का पूरा सूख जाएगा और आपका जो उत्पादन है उसके ऊपर एक विपरीत प्रभाव पड़ेगा। किसान साथियों, अगर आपकी फसल के अंदर, आपके खेत के अंदर इस प्रकार की बीमारी आ जाती है तो जो आपका उत्पादन है 30 से 50% तक प्रभावित हो सकता है, कम हो सकता है। इसलिए समय रहते इस प्रकार की बीमारी का निदान करना, नियंत्रण करना आवश्यक है। किसान साथियों, अब बात करते हैं इस प्रकार की बीमारी के फैलाव की। इस प्रकार की जो बीमारी है एक दूसरे खेतों में किस प्रकार फैलती है। किसान साथियों, इसका सबसे पहला जो कारण है हवा। अगर आपके पड़ोस के अंदर किसी अन्य खेत के अंदर इस प्रकार की बीमारी है और उस दिशा से आपके खेत की दिशा की तरफ अगर हवा चलती है तो निश्चित तौर पर जो BLB है आपके खेत के अंदर आ सकता है। किसान साथियों, दूसरा कारण है लेबर से स्प्रे करवाना। अगर आप लेबर से स्प्रे करवाते हो और वो लेबर आपसे पहले किसी अन्य किसान के खेत के अंदर स्प्रे कर कर तुरंत प्रभाव से आपके खेत के अंदर स्प्रे करने के लिए पहुंचे हैं और वो जो पहले वाला जो खेत है वो BLB बीमारी से प्रभावित है, तो निश्चित तौर पर वो जो लेबर है और जो उसकी टैंकी है वो अपने साथ वो जीवाणु आपके खेत के अंदर लेके आते हैं और आपके खेत के अंदर छोड़ देते हैं, और जिससे भी आपके खेत के अंदर जो BLB है वो होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। किसान साथियों, उसके बाद आवारा पशु, अगर आवारा पशु BLB से ग्रसित जो खेत है उस खेत से निकलकर आपके खेत के अंदर आ जाते हैं तो निश्चित तौर पर किसान साथियों आपके खेत के अंदर इस प्रकार की बीमारी हो सकती है। अब बात करते हैं इसके नियंत्रण की। इसका नियंत्रण आप किस प्रकार कर सकते हैं? किसान साथियों, यह एक जीवाणु जनित रोग है, इसलिए सबसे पहले इस बीमारी के निदान के लिए आपको जीवाणुनाशक दवा का उपयोग करना है। इसके लिए आप स्ट्रेप्टोसाइक्लिन का प्रयोग कर सकते हैं 12 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। अगर आप इसके साथ कॉपर ऑक्सीक्लोराइड यानी कि COC 500 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग करते हैं तो निश्चित तौर पर आप इस बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन किसान साथियों, अगर आपके खेत के अंदर इस प्रकार की बीमारी हो चुकी है तो जो पत्तियां आपकी खराब हो चुकी हैं ये दवाएं उनके ऊपर कारगर नहीं है, इनसे वो पत्तियां रिपेयर नहीं होंगी, ठीक नहीं होंगी। लेकिन इन दोनों दवाओं के प्रयोग से ये जो बीमारी है BLB यानी कि बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट, पत्ती झुलसा रोग आपके खेत के अंदर और ज़्यादा नहीं फैलेगा और ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। किसान साथियों, फिलहाल यही दो दवाई ऐसी है जो इस रोग को फैलने से रोक सकती है। इसलिए हम आपको यही रिकमेंड करते हैं, अगर आपके खेत के अंदर BLB यानी कि बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट नामक का रोग आ गया है तो आप 500 ग्राम COC plus 12 ग्राम स्ट्रेप्टोसाइक्लिन का प्रयोग करें और इस बीमारी के फैलाव से छुटकारा पाएं। किसान साथियों, आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। फिर भी अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। आने वाली वीडियो में आपको खेतीबाड़ी से संबंधित, गार्डनिंग से संबंधित और पशुपालन से संबंधित नई नई जानकारी देते रहेंगे। तब तक बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारे चैनल पर। धन्यवाद। जय हिंद।